हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम गुणात्मक प्रतिलोम एवं योगात्मक प्रतिलोम निकालना सीखेंगे। फ्रेंड्स, किसी भी संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम किस प्रकार से निकालते हैं और किसी भी संख्या का योगात्मक प्रतिलोम किस प्रकार से निकाला जाता है, इस वीडियो में हम आपको बहुत अच्छे तरीक़ा से समझाए हैं। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को एक से दो मिनट देखते हैं तो आपको कभी भी गुणात्मक प्रतिलोम एवं योगात्मक प्रतिलोम में कंफ्यूजन नहीं होगा। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले सीखते हैं गुणात्मक प्रतिलोम। तो फ्रेंड्स, गुणात्मक प्रतिलोम को हल करने से पहले इसके बेसिक कंसेप्ट को समझते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले इसका बेसिक कंसेप्ट सीखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, गुणात्मक प्रतिलोम का मतलब क्या होता है। फ्रेंड्स, गुणात्मक प्रतिलोम का मतलब होता है कि जब किसी दो संख्याओं का आपस में गुणा किया जाए, गुणा करने के बाद उन संख्याओं का गुणनफल यदि एक प्राप्त होता है तो उस संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम कहलाता है। जैसे फ्रेंड्स, आपसे कोई कहे कि आप बताइए चार का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, तो फ्रेंड्स अपने दिमाग में सोच के बताइए कि चार में हम किस संख्या से गुणा करें कि इसका गुणनफल वन प्राप्त हो। तो फ्रेंड्स, आप कहेंगे कि चार में हम जब एक बटा के चार से गुणा करेंगे तभी भी तभी इसका गुणनफल एक प्राप्त होगा। जैसे देखिए यहाँ पे हल करके बता देखिए चार के एम चार, चार के एम चार, जब इसको हल करेंगे तो कितना होगा फ्रेंड्स, एक होगा। फ्रेंड्स, इसी प्रकार आपसे जैसे एक बटा के पाँच है, इसका गुणात्मक प्रतिलोम कोई पूछे तो क्या बताएंगे, तो फ्रेंड्स आप कहेंगे कि एक बटा के पाँच में यदि हम जब पाँच से गुणा करेंगे तभी इसका मान एक प्राप्त हो सकता है। देखिए पाँच के पाँच, पाँच के पाँच, ये क्या होगा एक। तो फ्रेंड्स, गुणात्मक प्रतिलोम का मतलब होता है कि जब दो संख्याओं का आपस में गुणा किया जाए, जब उसका गुणनफल एक प्राप्त हो तो वह उस संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम होता है। फ्रेंड्स, इसका बेसिक कंसेप्ट आप सीख गए होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे निकाल के बताते हैं आपको। जैसे दो है तो दो का आपका गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा फ्रेंड्स, तो इसका अपोजिट बताइए, यानी कि दो है तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम कितना हो जाएगा एक बटा के दो। देखिए यही आंसर होगा, ठीक है, यानी कि दो का गुणात्मक प्रतिलोम कितना हो जाएगा एक बटा के दो होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे माइनस पाँच है तो माइनस पाँच का गुणात्मक प्रतिलोम आपसे कोई पूछे तो कितना बताएंगे आप, तो इसी का अपोजिट कीजिए तो कितना हो जाएगा एक बटा के माइनस पाँच हर में कर दीजिए। देखिए यही आपका क्या हो जाएगा आंसर होगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए माइनस सात बटा के आठ है, इसका गुणात्मक प्रतिलोम आपको बताना है। तो माइनस सात बटा के आठ का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, तो माइनस सात बटा के आठ का गुणात्मक प्रतिलोम बस इसका विपरीत कीजिए, यानी कि आठ को ऊपर भेज दीजिए और सात को माइनस सात को नीचे कर दीजिए, यानी कि यही इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, गुणात्मक प्रतिलोम होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि इस क्वेश्चन का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा।
फ्रेंड्स, इस प्रकार से जब भी जब कभी भी आपको गुणात्मक प्रतिलोम पूछे तो पहले सर्वप्रथम इसको हल कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आपको गुणा हल करने आता होगा। देखिए पाँच के पाँच, पाँच पाँच दूना के दस हो जाएगा, ठीक। देखिए छः के छः, छः दूना के बारह। इसको पहले आप एक बार उतार लीजिए कितना बच रहा है। देखिए यहाँ पे एक है और यहाँ पे एक बच रहा है, गुणा का चिन्ह दो बटा के दो, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये दो एक एम दो, दो एक एम दो होगा, ये कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका होगा एक बटा एक गुणे एक बटा एक। इसको हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक का एम एक होगा, एक का एम एक, यानी कि एक होगा, ठीक है। तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे यही आपको सीखना है, एक का गुणात्मक प्रतिलोम एक ही होता है। यहाँ पे पॉइंट आप नोट कीजिएगा, एक का गुणात्मक प्रतिलोम कितना होगा फ्रेंड्स, एक ही होगा, तो इसका आंसर सिर्फ इतना होगा। तो फ्रेंड्स जब भी आपको इस प्रकार से संख्या मिले और उसका गुणात्मक प्रतिलोम पूछे तो आप इसी प्रकार इसका बताएंगे, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स योगात्मक प्रतिलोम को सीखते हैं। तो योगात्मक प्रतिलोम को सीखने से पहले इसका बेसिक कंसेप्ट भी समझते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है योगात्मक प्रतिलोम, पहले इसको सीखते हैं योगात्मक प्रतिलोम होता क्या है। देखिए फ्रेंड्स योगात्मक प्रतिलोम का अर्थ होता है कि जब दो संख्याओं को आपस में जोड़ा जाए और उसका योगफल कितना आ जाए, जीरो आ जाए, ठीक है, तो उस संख्या का क्या होगा, योगात्मक प्रतिलोम होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताते हैं, जैसे आपसे कोई पूछे कि आठ है, आठ का योगात्मक प्रतिलोम क्या होगा, तो फ्रेंड्स अपने दिमाग में सोच के बताइए कि यहाँ पे किस संख्या को जोड़ेंगे कि इसका योगफल जीरो होगा। तो फ्रेंड्स आप बताएंगे कि आठ में जब हम माइनस आठ को जोड़ेंगे तभी इसका योगफल जीरो होगा, ठीक है। यानी कि सीधे सीधे आप ये याद रखिए योगात्मक प्रतिलोम बताते समय कि आठ पूछ रहा है तो उसका अपोजिट बताइए। जैसे देखिए यहाँ पे सात है, सात का सात का विपरीत चिन्ह बताइए, सात है, सात का योगात्मक क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, माइनस सात होगा, ठीक है। चलिए इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। बस आप याद रखिएगा कि योगात्मक प्रतिलोम क्या होता है कि दो संख्याओं का योगफल यदि जीरो आ जाता है तो वह उस संख्या का योगात्मक प्रतिलोम होता है। चलिए एग्जाम्पल के तौर पे इसको देखते हैं। देखिए पाँच का योगात्मक प्रतिलोम क्या होगा, देखिए प्लस पाँच है तो इसका योगात्मक प्रतिलोम बताएंगे आंसर में कि माइनस पाँच होगा, यही आंसर होगा, ठीक है। देखिए आपसे माइनस चार का योगात्मक पूछेगा तो क्या बताएंगे आप, देखिए माइनस चार है तो प्लस चार बताएंगे, इसका योगात्मक प्रतिलोम कितना होगा, प्लस चार आंसर होगा। देखिए कितना सिंपल है। देखिए माइनस आठ बटा के नौ का योगात्मक प्रतिलोम कोई पूछे तो कितना बताएंगे, देखिए माइनस आठ बटा के नौ है, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे धन करके आठ बटा के नौ कर देंगे, यही आंसर हो जाएगा कि प्लस आठ बटा के नौ माइनस आठ बटा के नौ का योगात्मक प्रतिलोम कितना हो जाएगा, प्लस आठ बटा के नौ होगा। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे है फ्रेंड्स, देखिए तीन बटा के चार गुणे सोलह बटा के नौ, इसका योगात्मक प्रतिलोम बताना है। तो इसका योगात्मक प्रतिलोम कैसे बताएंगे फ्रेंड्स, तो इसको पहले बताने से पहले इसको हल किया जाता है। चलिए हल कर लेते हैं। देखिए तीन के तीन, तीतली के नौ, चार के चार, चार चौको सोलह, जितना बच रहा है उसको लिख लीजिए। देखिए एक बटा के एक बच रहा है, चार बटा के तीन बच रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ पे देख लीजिए। अब इसको क्या करेंगे, अंश का अंश में हर का हर में चार के चार, तीन एक तीन। देखिए चार बटा के तीन का योगात्मक क्या हो सकता है, देखिए चार बटा के तीन यहाँ पे धन है तो इसका विपरीत चिन्ह क्या होगा, माइनस चार बटा के तीन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे चार बटा तीन का योगात्मक प्रतिलोम हो जाएगा माइनस चार बटा के तीन होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से गुणात्मक प्रतिलोम एवं योगात्मक प्रतिलोम निकाल सकते हैं, ठीक है। यदि आपको बेसिक कंसेप्ट समझ में आ गया होगा तो किसी भी संख्या का कोई भी आपसे गुणात्मक प्रतिलोम या योगात्मक प्रतिलोम आपसे कोई पूछता है तो इसी प्रकार आप निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।